आज की वीडियो में सिखाएंगे सूट की फिटिंग की पांच गलतियां जिसकी वजह से आपकी सूट की फिटिंग बिगड़ जाती है। तो hello guys, आज की इस नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे सूट की फिटिंग की पांच गलतियां जो आप करते हैं जिसकी वजह से सूट की फिटिंग बिगड़ जाती है। अगर आपने हमारी छोटी सी वीडियो अच्छे से वॉच कर ली, पांच गलतियां आप सीख गए जो आप करते हैं, तो आपकी सूट की फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को कर देना जिससे कि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। आइए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं कुछ नया। अब यहाँ पर हमने सूट तो कटिंग कर लिया, लेकिन जब हम दोस्तों सूट की सिलाई करते हैं तब दोस्तों क्या होता है, छोटे-छोटे जो पॉइंट होते हैं, जैसे नए-नए काम सीखते हैं, नए-नए लोग काम सीखते हैं, बिगनर होते हैं, उसमें क्या होता है सिलाई करते टाइम भी छोटे-छोटे हमारे पॉइंट होते हैं जिसकी मदद से जो सूट की फिटिंग होती है वो परफेक्ट आती है। क्योंकि नॉर्मल हमारी कटिंग तो हो जाती है, लेकिन कुछ पॉइंट होते हैं जब हम सूट की कट सिलाई करते हैं उस टाइम हमें यूज करने होते हैं। तो क्या पॉइंट होते हैं, किस तरीके से हमें यूज करना होता है, सारा कुछ आज की वीडियो में हम आपको डिटेल में सिखाएंगे। पूरी वीडियो अच्छे से देखें तभी आपको समझ में आएगा कि हमारे जो पॉइंट होते हैं सिलाई करते टाइम सूट की वो कहाँ पर कैसे इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, आप वीडियो को बीच में रोक के ना जाएं, स्किप ना करें वीडियो, क्योंकि कोई भी पॉइंट अगर आपको नहीं आए तो आपकी जो सूट की फिटिंग होगी वो आपको अच्छे से नहीं आएगी। ठीक है, अब यहाँ पर नॉर्मल जैसे मैंने सूट की कटिंग कर ली, यहाँ पर हमने गला भी कटिंग कर दिया है। ये हमारा बैक फ्रंट पल्ले का गला, ये हमारा बैक पल्ले का गला है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे आप कई बार होता है कि हम बुकरम पे गला बनाते हैं, ठीक है, नॉर्मल हम बुकरम पे गला बनाते हैं, लेकिन दोस्तों मैं जब भी गला बनाता हूँ सूट में तो यहाँ पर मैं पेपर पेस्टिंग की मदद से गला बनाता हूँ। जैसे मैं नॉर्मली जब सूट का गला बनाता हूँ तो पेपर पेस्टिंग का यूज करता हूँ। इस तरीके से मैंने गला वगैरह काट के इस पर पेपर पेस्टिंग चिपका रखी है। अब यहाँ पर जैसे मैं पेपर पेस्टिंग की मदद से गला बनाता हूँ तो यहाँ पर हमने गला कटिंग कर रखा है। ठीक है, अगर आप बुकरम पे गला बनाते हो तो गले को कटिंग ना करें, जैसे नॉर्मल हमारा बुकरम पे गला बनता है उसी तरीके से ही आपको फिनिशिंग से बनाना है। मेन पॉइंट यही होता है दोस्तों, हमारा सूट का जो गला है वो फिनिशिंग से बन के आना चाहिए, कोई भी झोल वगैरह आपकी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब जैसे मैं नॉर्मली इसमें पेपर फॉर्म की मदद से गला बनाऊंगा, आप दोस्तों आप बुकरम पे भी गला बना सकते हैं। ठीक है, जैसे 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 काम करते जाते हैं वैसे ही आइडिया हो जाता है और आदत भी हो जाती है। तो मेरी आदत है पेपर फॉर्म पे गला बनाने की, तो नॉर्मल मैं गले को अच्छे से रेडी करता हूँ। जो भी आपका गला बने आगे का पीछे का, तो आपको अच्छे से फिनिशिंग से बनाना है, कोई भी गले में झोल वगैरह नहीं आती है। मैं फटाफट आपको गला बनाकर दिखाता हूँ किस तरीके से हमारा गला बनेगा, रेडी कर लेता हूँ, फिर उसके बाद आपको आगे का पॉइंट सिखाऊंगा। फर्स्ट पॉइंट दोस्तों हमारा होता है सूट में जो होता है वो दोस्तों होता है हमारा गला जो है वो फिनिशिंग से बन के आना चाहिए, कहीं पर भी आपकी झोल वगैरह ना आए। अब मैं फटाफट गला रेडी कर लेता हूँ, फिर उसके बाद आपको दूसरा पॉइंट समझाता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने गला बनाकर रेडी कर लिया है फिनिशिंग से, दोस्तों ये हमारा फ्रंट गला बन गया है। यहाँ पर दोस्तों हमने पट्टी वगैरह अच्छे से बनाकर इसका गला हमने रेडी कर लिया है। इसी तरीके से अगर आप बुकरम पे गला बनाते हैं तो नॉर्मल हमारा गला बन के अच्छे से आना चाहिए। ठीक है, पहला पॉइंट हो गया हमारा, ये गला हमारा अच्छे से बन के आना चाहिए सूट में, कहीं से भी आपकी झोल वगैरह नहीं आनी चाहिए। अब दूसरा पॉइंट दोस्तों हमारा रहेगा कंधी किस तरीके से अटैच करें।
पहला तो गला हमने दोस्तों आगे का गला इस तरीके से बनाया है। अब उसका दोस्तों हमें क्या करना है, इस जगह पे बैक पल्ला, ये हमारा बैक पल्ला है। तो बैक पल्ले में दोस्तों हमने गला ये अंदर की तरफ फोल्ड नहीं करा है। अभी ये गला हमारा इस तरीके से फोल्ड होगा। चाहे आप इसमें चौड़ी पट्टी लगाएं, ठीक है, या फिर आप पतली पट्टी जो हमारी लगती है और पट्टी, वो भी आप लगा सकते हैं। सबका तरीका अलग अलग होता है काम करने का, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे उस तरीके से आप बना सकते हैं गला, ठीक है। अगर आपको सीखना है कि पेपर फॉर्म पे हम गला कैसे बनाएं तो हमारी इसी वीडियो में कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें तो मैं आपको सिखाऊंगा पेपर फॉर्म की मदद से गला हम सूट में कैसे बना सकते हैं, ठीक है। आप इसी वीडियो में कमेंट करें तब हम इसके ऊपर वीडियो भी बनाएंगे, ठीक है। अब नॉर्मल दोस्तों मैंने बैक गला इस तरीके से ओपन कर रखा है। अब हमें क्या करना है, ये दोस्तों हमारा बैक पल्ला है वो रखना है नीचे की तरफ, ठीक है। इस तरीके से हम नीचे की तरफ रखेंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर की तरफ हमारा सीधा है। अब इसके ऊपर दोस्तों इस तरीके से हमें फ्रंट पल्ला बिछाना है, यहाँ से इस तरीके से हमें फ्रंट पल्ला रखना है। अब यहाँ पर दोस्तों इसकी आ रही है सिलाई, यहाँ पर दोस्तों ये हमारी पट्टी आ रही है, इस तरीके से ये मुड़ जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमारा मुड़ेगा दोनों तरफ से। तो हमें क्या करना है, इस तरीके से इसके बराबर से रखना है, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से गले के बराबर से रखेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से फोल्ड करेंगे, ठीक है। ये चीज़ कैसे फोल्ड करेंगे मैं आपको मशीन पे सिखाऊंगा। थोड़ी सी टिप्स है, ये हमारी दूसरी टिप्स है, वो मैं आपको नॉर्मल सिखा देता हूँ किस तरीके से हमें यूज करनी चाहिए। जैसे दोस्तों बैक गला होता है सूट में हमारा हैवी रहता है, दस इंच, साढ़े दस इंच, नौ इंच, साढ़े नौ इंच। तो दोस्तों क्या होता है, हमारा जो शोल्डर गिरने की शिकायत आती है, हमें डोरी अटैच करनी पड़ती है। लेकिन दोस्तों जो मैं टिप्स बताऊंगा ये आप अप्लाई करेंगे तो आपकी सूट का गला जो है नीचे की तरफ गिरता है कंधी, तो वो आपकी नहीं गिरेगी। वो क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान से देखना है वीडियो। जैसे नॉर्मल जो हमारी कंधी अटैच होती है, इस तरीके से हम कंधी रखते हैं। यहाँ से दोस्तों इस तरीके से हमारी कंधी अटैच हो जाती है। तो यहाँ से क्या होता है, यहाँ पर दोस्तों जो हम मार्जिन लेते हैं इस जगह से लेते हैं आधा इंच का, ठीक है। यहाँ से भी हमारा आधा इंच का मार्जिन हो गया, इधर से भी हमारा आधा इंच का मार्जिन हो गया। नॉर्मल इस तरीके से मार्जिन लेते हुए हमें कंधी अटैच करनी होती है, लेकिन इसमें हमें थोड़ा सा पॉइंट अपनाना है। जैसे दोस्तों यहाँ से हमारी जो शोल्डर है, कंधी है ये हमारी, वो है साढ़े तीन इंच, इसका हाफ करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आ जाएगी पौने दो इंच, ठीक है। इस तरीके से हमें हाफ करना है। अब नॉर्मल तो दोस्तों हमें इस तरीके से सिलाई लगानी ही लगानी है, ठीक है, आधा इंच का मार्जिन लेने के बाद। अब उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, गले की तरफ हल्का सा डाउन करेंगे। यही चीज़ दोस्तों इस तरीके से क्या करेंगे, हल्की सी गले की तरफ इस तरीके से हमें डाउन करना है, जिससे कि दोस्तों हल्का मान के चलें आप तीन सूत, जैसे ये हमारे इंची टेप है, इसमें से दोस्तों हम तीन सूत ले लेते हैं। इतना मार्जिन हमें नीचे की तरफ गले की तरफ डाउन करनी है कंधी, ठीक है। इस तरीके से पहले सीधी सिलाई लगाई, उसके बाद हाफ करी हमने यहाँ से कंधी, तो उसके क्या करेंगे, हाफ करते हुए इस तरीके से हमें गले की तरफ डाउन करना है, हल्का सा डाउन करना है। एकदम आप पॉइंट भी ना बनाएं, अच्छे से आपको इस तरीके से गुलाई में करते हुए सिलाई लगानी है, फिनिशिंग से इस तरीके से सिलाई लगानी है। तो क्या होगा, इस तरीके से हमारे जो गले गिरने की शिकायत होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। अब इसको किस तरीके से लगाएंगे वो मैं आपको मशीन पे चलते हैं, फिर उसके बाद आपको आगे सिखाते हैं। ये दोस्तों हमारा दूसरा पॉइंट है। जैसे दोस्तों ये हमारा बैक पल्ला है, अब बैक पल्ला जैसे यहाँ पर हमारा गला फोल्ड होगा, ये पट्टी हमारी इस जगह से फोल्ड होगी तो इसी के बराबर से हमें इस तरीके से रखना है, हल्का सा छोड़ना है, ठीक है। हल्का सा छोड़ने के बाद एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से चढ़ा देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों हमने सीधा निशान लगाया है, यहाँ पर जो हमने आधा इंच का मार्जिन लिया था, नॉर्मल इस तरीके से हमें आधा इंच का मार्जिन लेने के बाद कंधी अटैच करनी है। यहाँ से हमने कंधी आधा इंच का मार्जिन लेने के बाद अटैच कर दी। अब दोस्तों आपको क्या करना है, दूसरी जो सिलाई लगाएंगे वो इस तरीके से हल्की सी डाउन करते हुए गुलाई में हम सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली। अब यही तरीका हमें दूसरी तरफ भी अप्लाई करना है। यहाँ से कंधी इस तरीके से गले की तरफ से बराबर से रखेंगे, इस कपड़े को हम इस तरीके से ऊपर फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद अब क्या करेंगे, इसको दोनों को आपस में मिलाते हुए एक जैसा आपका मार्जिन दबाव जाना चाहिए, इस तरीके से मिलाते हुए हमें क्या करना है, निशान इस तरीके से लगा लेना है, ठीक है। यहाँ पर हमारा निशान लग जाएगा। अब नॉर्मली हमें क्या करना है, इसी निशान से ही आधा इंच का इस तरीके से डाउन करते हुए नॉर्मल हमें सिलाई लगानी है, ठीक है। इस तरीके से हमें गुलाई में सिलाई लगानी है, जिससे कि हमारे जो होगा गुलाई में सिलाई यहाँ पर हमारी गुलाई में लगेगी तो इस जगह पे हमारा पॉइंट नहीं बनेगा, अच्छे से कंधी हमारी अटैच हो जाएगी। ये हमारी सिलाई लग गई। इस तरीके से हम मिला के देख लेंगे कि हमारा जो मार्जिन है वो एक जैसा ही लिया है। अब दोस्तों उसके बाद क्या करेंगे, कंधी पर हम इंटरलॉक करेंगे। इंटरलॉक करने के बाद इस तरीके से देखेंगे ये हमारी फिनिशिंग से कंधी अटैच हुई है कंधी, ठीक है। और इधर भी दोस्तों हमारी फिनिशिंग से कंधी अटैच हुई है। इस तरीके से करने के बाद पट्टी इस तरीके से अंदर को फोल्ड करेंगे। अंदर को फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम कच्ची सिलाई लगाएंगे, जिससे कि जो हमारी सिलाई होगी वो तुरपाई होने के बाद हट जाएगी। यहाँ पर हमने पट्टी में भी क्या करा है, ये मार्जिन जो है हमारा गले का, ये जो मार्जिन है गले का एक तरफ करते हुए यहाँ से हमने लपकी सिलाई भी इस पर लगाई है, ठीक है। अगर आपको फुल डिटेल में सीखना है तो इसी वीडियो में आप कमेंट करें तो आपको पेस्टिंग से गला कैसे बनाते हैं वो भी हम आपको फुल डिटेल सिखाएंगे। यहाँ पर दोस्तों दूसरा मैंने पॉइंट आपको सिखा दिया है, कंधी किस तरीके से जोड़ते हैं अगर आपका गला इस तरीके से उतरता है तो, ठीक है। मैंने दूसरा पॉइंट आपको अच्छे से समझा दिया है। यहाँ पर दोस्तों कंधी इसलिए डाउन करते हैं नीचे की तरफ, जब हमारा सूट आएगा, जब हम सूट पहनेंगे तो गले की तरफ से इस तरीके से दबाव रहेगा और जो हमारी गले गिरने की शिकायत होती है वो नहीं होगी, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों तीसरा पॉइंट आता है जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो आपको अच्छे से सीख जाएंगे तो क्या होगा, आपकी सूट की फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, इस तरीके से मैंने दोनों बैक पल्ले फ्रंट पल्ले अच्छे से सेट कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों ये निशान लगाने हैं। यहाँ पर जो हमारी फिटिंग के निशान होते हैं ये काफ़ी अच्छे से आपको ध्यान से लगाना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से मैंने दोनों पल्ले आपस में मिलानी है। यहाँ पर दोस्तों मैं कुटका लगाता हूँ, जब भी कटिंग करता हूँ तब दोस्तों मैं आपको कुटका लगाना सिखाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों कुटके जो भी मैंने आपको लगाए हैं वो अच्छे से सूट में मिलाने हैं, ठीक है। इस तरीके से मिलाने के बाद हमें क्या करना है, इस तरीके से आपको सेंटर की क्रिच देखनी है कि हमारी क्रिच कहाँ पर है, ठीक है। इस तरीके से देखने के बाद आपको यहाँ पर हल्का हल्का निशान लगाना है। अगर आप प्रेस से कटिंग करते हैं सूट की, प्रेस लगाकर कटिंग करते हैं सूट की, तो नॉर्मल आपकी सेंटर की क्रिच बन जाएगी, ठीक है। इस तरीके से मिलाने के बाद अब हमें क्या करना है, जैसे इसकी चेस्ट साइज है वो है हमारी तैंतालीस इंच, ठीक है। चेस्ट साइज हमारी तैंतालीस इंच है, कमर यहाँ पर हमारी सैंतीस इंच है और यहाँ पर हिप साइज है वो है दोस्तों सैंतालीस इंच, ठीक है। हिप साइज हमारा सैंतालीस इंच है। अब हमें क्या करना है, जैसे तैंतालीस इंच हमारी चेस्ट है तो नॉर्मल दोस्तों यहाँ पर हमने कुटका लगा रखा है, इस जगह पे भी कुटका लगा रखा है, तो तैंतालीस इंच का हाफ हिस्सा हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा हमारा, इस तरीके से देख लेंगे तैंतालीस इंच का जो हाफ हिस्सा होगा, जैसे इंची टेप है ही हमारा तैंतालीस इंच यहाँ पर रखेंगे, इंची टेप हाफ करेंगे इसका, ठीक है। यहाँ से हाफ जो करेंगे वो हो जाएगा हमारा साढ़े इक्कीस इंच। साढ़े इक्कीस इंच का जो हाफ होगा दोस्तों वो हमारा होगा पौने ग्यारह इंच। इस तरीके से सेंटर पर रखेंगे पौने ग्यारह इंच और यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से निशान लगाएंगे हम यहाँ पर साढ़े इक्कीस इंच का, ठीक है। यहाँ पर हमारा कुटका लगा हुआ है, इस जगह पे इस तरीके से निशान लग जाएगा। यहाँ से दोस्तों हमारा कुटका लगा हुआ है, यहाँ पर भी हमारा निशान लग जाएगा। अब कमर है दोस्तों यहाँ पर सैंतीस इंच है, सैंतीस इंच का चौथा ही भाग हो जाएगा सवा नौ इंच। सवा नौ इंच को इस तरीके से सेंटर पर रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों हाफ हिस्सा जो होगा वो होगा हमारा साढ़े अठारह इंच, ठीक है। सैंतीस का हाफ हिस्सा होगा साढ़े अठारह इंच। तो इस तरीके से दोस्तों हमें निशान लगाना है यहाँ पर साढ़े अठारह इंच पे, इस जगह पे भी साढ़े अठारह इंच पे निशान लगाएंगे, ठीक है। ये हमारा कमर का निशान लग गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हिप का निशान लगाएंगे। हिप साइज है दोस्तों हमारी वो सैंतालीस इंच, सैंतालीस इंच का हाफ करेंगे इस तरीके से, ये हमारी सैंतालीस इंच आ गई, इसको हाफ करेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर दोस्तों हाफ हिस्सा आएगा साढ़े तेईस इंच, साढ़े तेईस इंच का हाफ करेंगे वो आएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा पौने बारह इंच। तो पौने बारह इंच जहाँ से हमारे चाक ओपन होंगे उस जगह पे हमारे हिप का निशान लगता है। पौने बारह इंच यहाँ पर सेंटर पे रखेंगे, ठीक है। सेंटर पे रखने के बाद यहाँ पर हमें जो निशान लगाना है वो लगाएंगे साढ़े तेईस इंच पे इस जगह पे, और यहाँ पर भी हमारा साढ़े तेईस इंच पे निशान लगेगा। ये हमारे निशान लग गए। अब दोस्तों ये हमारी सेफंटी है, सेफंटी के मदद से दोस्तों चेस्ट और कमर का निशान इस तरीके से हमें सेप देना है, ठीक है। इस तरीके से हमें सेप देनी है। उसके बाद कमर और हिप का निशान हमें इस तरीके से लगाना है और सेप देनी है अच्छे से, ठीक है। अब इस जगह पे भी दोस्तों हमें कमर और चेस्ट का निशान इस तरीके से हमें लगाना है, सेप देनी है फिनिशिंग से, अच्छे से आपको सेप देनी है, क्योंकि दोस्तों ये सेफंटी है वो अच्छे से सेफ हमारी बन जाती है। और हिप का और कमर का निशान इस तरीके से हमें लगाने के बाद सेप देनी है, ठीक है। इस तरीके से ये निशान लग जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा पॉइंट बन रहा है, दोनों तरफ हमारे पॉइंट बन रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, हल्का से यहाँ पर गुलाई का निशान लगाएंगे, ठीक है। इस तरीके से गुलाई का निशान लगाएंगे। इधर भी हमें गुलाई बनानी है, एकदम पॉइंट पे आपको नहीं लगानी है सिलाई। इस तरीके से पॉइंट बनाने के बाद हमें क्या करना है, इसी जगह पे ही जो हमारे निशान लगा है उसी पे ही हमें सिलाई लगानी है, ठीक है। अब बारी आती है दोस्तों, जैसे हमने फिटिंग के निशान लगा लिए, अब कई बार क्या होता है दोस्तों, हमारी आर्मोल में झोल आती है, इस जगह से क्या होता है सूट हम अच्छे से रेडी कर लेते हैं, लेकिन क्या होता है हमारी बगल में इसमें आर्मोल में झोल आती है। इस जगह पे यहाँ से हमारा फिटिंग आ गया, कमर तक हमारा फिटिंग आ गया, लेकिन क्या होता है इस जगह पे हमारे सूट में झोल आ जाती है। तो वो दोस्तों क्या तरीका होता है वो भी मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। जैसे निशान लगाना हमारा तीसरा पॉइंट था, अब चौथा पॉइंट जो दोस्तों रहेगा वो आर्मोल में झोल आती है उसे कैसे हम खत्म करें। चौथा पॉइंट दोस्तों हमें क्या करना है, जैसे अगर आपकी इसमें सूट में झोल आती है फिटिंग में, तो हमें क्या करना है, जैसे इस जगह से आर्मोल की तरफ से दो इंच पे निशान लगाना है, ठीक है, दो से ढाई इंच तक के इस तरीके से निशान लगाना है। इधर भी हमें निशान लगा लेना है, ठीक है, दो से ढाई इंच पे। अब यहाँ से क्या करेंगे, हल्का सा आपको अंदर की तरफ दबाना है, ठीक है, अंदर की तरफ इस तरीके से दबाएंगे, जितनी भी आपको लगता है कि हमारी झोल आती है उतना निशान लगाने के बाद नॉर्मल जो हम दबाएंगे यहाँ पर वो दबाएंगे आधा इंच का ही। इस तरीके से दबाने के बाद यहाँ पर हम गुलाई में लेते हुए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे इसमें, ठीक है। इधर से भी हम गुलाई में लेते हुए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे, आधा इंच यहाँ से क्या करेंगे दबा देंगे। यहाँ से जो हमारा मार्जिन लेना है वो हमें ढाई इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेना है। इस जगह पे भी दोस्तों हमें ढाई इंच पे या दो इंच पे निशान लगाना है, ठीक है। नॉर्मल आप ढाई इंच पे निशान लगाकर चलें और यहाँ पर इस तरीके से गुलाई देते हुए, यहाँ पर आपका एकदम पॉइंट नहीं बनना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से गुलाई देते हुए दोनों तरफ हमें क्या करना है, इसमें सिलाई लगानी है, क्योंकि दोस्तों इस तरीके से जब हम सिलाई लगाएंगे तो इसमें जो हमारी आर्मोल में झोल आती है वो नहीं आएगी। ये दोस्तों कब होता है, जब हमारी आर्मोल की जो हमारी झोल आती है वो कब होता है, जैसे हमारा हैवी साइज होता है, जैसे मान के चले छत्तीस से चवालीस इंच या फिर दोस्तों पैंतालीस इंच या अड़तालीस इंच अगर आपका सूट है, ठीक है, चेस्ट साइज छत्तीस से अड़तालीस इंच का, तो दोस्तों यहाँ पर हमारी झोल आती है, तो इस तरीके से आप ख़त्म कर सकते हैं आर्मोल में झोल। और दोस्तों जो आप, आपका साइज होता है इकतीस से पैंतीस इंच चेस्ट तक, तो दोस्तों आपके आर्मोल में झोल नहीं आती। नॉर्मल आपको इस तरीके से सिलाई लगानी है सीधी, जो मैंने पहले आपको सिखाया था उसी पे सिलाई लग, निशान लगाकर सिलाई लगानी है, आपकी फिटिंग परफेक्ट आएगी, ठीक है। अब नॉर्मल जो मैंने निशान आपको लगाना सिखाया उसी पे ही मैं सिलाई लगा लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों हमने सूट में जो निशान लगाया था उसी पे ही हमने फिनिशिंग से सिलाई लगा दी है, ठीक है। जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने सूट बनाकर रेडी कर लिया है, यहाँ पर दोस्तों ये हमने चाक वगैरह भी अच्छे से फोल्ड कर दिया है। अब दोस्तों पांचवी टिप्स जो है वो दोस्तों हमारी बाजू कैसे अटैच करते हैं। जैसे दोस्तों नॉर्मल जैसे यहाँ पर हमारी सूट में भी गहराई अच्छे से कटी हुई है फिनिशिंग से, और इस जगह से भी दोस्तों हमारी गहराई कटी हुई है, ठीक है। ये हमारा फ्रंट पल्ला है। अब बाजू में भी दोस्तों ये हमारी गहराई कटी हुई है और इधर भी दोस्तों हमारी बाजू में भी गहराई कटी हुई है, ठीक है। अगर दोस्तों ये हमारी गहराई नहीं कटी हो, ठीक है, इसमें हमारी फ्रंट पल्ले में भी गहराई है और बाजू में भी गहराई है, अगर आपकी इसमें गहराई नहीं कटी होती तो क्या यहाँ पर दोस्तों हमारा आर्मोल में झोल आता, इस जगह से हमारी आर्मोल में झोल आता इस कमी के वजह से। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा जो है जो बाजू अटैच होगी फ्रंट पल्ले की तरफ गहराई रहेगी हमारी आमने सामने, इधर भी दोस्तों हमारी आमने सामने गहराई रहेगी, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों अगर आपकी बाजू कटिंग होती है, सूट की कटिंग होती है, और जो मैंने आपको पांच टिप्स बताए हैं अगर आपको अच्छे से आ गए, सीख गए आप अच्छे से, तो आपकी जो सूट की फिटिंग आएगी वो परफेक्ट आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी बाजू इसी तरीके से चढ़ेगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा आर्मोल फिक्स आएगा या नहीं। जैसे यहाँ पर हमारा आर्मोल बाजू का ठीक है। अब ये सूट का दोस्तों जब हमारी बाजू अटैच होती है ऊपर कंधी की तरफ हमारा बराबर रहता है। कई बार दोस्तों हमारा चेंज भी होता है फार्मूला बाजू अटैच करने का, वो अलग तरीका होता है, लेकिन इसमें हमारा क्या रहेगा, कंधी बराबर से रहेगी, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर हमारी जो गहराई है, गहराई को दोस्तों इस तरीके से बराबर करेंगे। इस जगह पे हमारा थोड़ा सा मार्जिन आगे पीछे हो जाएगा। अब इस तरीके से बराबर से करते हुए ऊपर की तरफ से बाजू इस तरीके से नापेंगे, नीचे भी दोस्तों इस तरीके से बाजू नापेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारा आर्मोल आएगा इस तरीके से जब हमारी बाजू अटैच होगी तो नॉर्मल दोस्तों हमारा फिक्स आर्मोल आ जाएगा, ठीक है। अगर बाई चांस क्या होता है, जैसे बाजू का आर्मोल हमारा ठीक है, लेकिन कई बार क्या होगा, जैसे हम आर्मोल इस तरीके से नापते हैं, ठीक है, इस तरीके से हमने नापा, तो यहाँ पर क्या होगा, थोड़ा सा हमारा छोटा बड़ा हो जाता है आर्मोल, सूट का हमारा आर्मोल छोटा बड़ा हो जाता है। क्योंकि दोस्तों हमेशा सूट का आर्मोल जो है वो कटिंग आपको छोटा ही करना है, बड़ा आप नहीं कटिंग करें। क्योंकि दोस्तों जब हमारी बाजू में आर्मोल, यहाँ पर जब हमारी आर्मोल में झोल वगैरह रहेगी तो हमारी झोल जाएगी नहीं। ज़बरदस्ती जब आप बाजू अटैच करेंगे तो आपकी झोल आएगी आएगी, तो उसमें क्या होगा, आपकी बाजू अच्छे से नहीं चढ़ेगी और आपकी आर्मोल में झोल आएगी। तो इस तरीके से जैसे मैंने नापा यहाँ पर, ठीक है, तो इसमें तो हमारी बाजू अच्छे से आ जाएगी, ठीक है, अच्छे से चढ़ के आ जाएगी हमारी। लेकिन कई बार क्या होता है, इस जगह से हमारा आर्मोल जब हम नापते हैं तो क्या होगा, छोटा बड़ा हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ से हमने इस तरीके से नापा, अगर आपके साथ ये होता है तो, तो इस तरीके से आइडिया आपको लगाना है कि हमारा आर्मोल इतना छोटा है, ठीक है, सूट का, तो यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा लेंगे, ठीक है। निशान लगाने के बाद हमें क्या करना है, इस तरीके से निशान लगाना है। सबसे पहले ऊपर का पल्ला छांटेंगे हम, कटिंग करेंगे। जब ऊपर का पल्ला कटिंग हो जाएगा उसके बाद दोस्तों हम बैक पल्ले का कपड़ा इस तरीके से कटिंग कर देंगे। तो क्या होगा, हमारा इतना आर्मोल बड़ा हो जाएगा, तो यह हमारा आर्मोल जो है फिक्स कटिंग होके चढ़ जाएगा बाजू में, ठीक है। अगर आपका छोटा बड़ा आर्मोल होता है तो क्या होगा, जबरदस्ती आप बाजू अटैच करेंगे तो उसमें झोल पड़ेगी, झोल पड़ेगी तो यहाँ पर हमारी आर्मोल में नॉर्मली झोल आएगी आएगी, ठीक है। यह हमारा तरीका था पांचवा। अगर आपको हमारी वीडियो में कुछ भी डाउट लगता हो तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर हमारी वीडियो पीछे करके आप दोबारा से देख सकते हैं। मैं फटाफट इसमें बाजू अटैच कर लेता हूं, फिर उसके बाद लास्ट में आपको पूरा लुक दिखाता हूं सूट का। यहाँ पर दोस्तों हमने बाजू भी अच्छे से फिनिशिंग से अटैच कर दी है और इस जगह पे दोस्तों हमने शोल्डर टिच पट्टी भी लगा दी है। अगर दोस्तों आप शोल्डर टिच पट्टी लगाते हैं तो दोस्तों इसको भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से लाभ मिलता है। जैसे गले गिरने की जो शिकायत होती है वो नहीं आती है। जैसे शोल्डर टिच लगाने के बाद इसमें दोस्तों हमें इस्तेमाल करनी पड़ती है शोल्डर पट्टी, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों जब हम शोल्डर पट्टी का इस्तेमाल भी कर लेते हैं तो क्या होता है दोस्तों, हमारी जो गले गिरने की शिकायत होती है वो भी खत्म हो जाती है, ठीक है।
अब यहाँ पर दोस्तों मैंने अच्छे से आपको सिखा दिया है सूट की जो मेन पाँच पॉइंट होते हैं वो दोस्तों मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अगर दोस्तों आपको फिर भी कोई डाउट लगता है या फिर दोस्तों आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी है तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर दोस्तों वीडियो अगर आपको देखनी है तो हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, या फिर दोस्तों इसी वीडियो के लास्ट में आपको स्क्रीन पे वीडियो दिखाई दे जाएंगी, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं। आज की वीडियो में मैंने आपको सिखा दिया सूट के पांच पॉइंट जो आपके काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होंगे। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और दोस्तों हमने जो पॉइंट आपको सिखाए पांच वो कैसे लगे वो कमेंट करके जरूर बताएं। आज की वीडियो में हमने आपको सिखा दिया सूट में जो आप पांच गलतियां करते हैं जिसकी मदद से आपकी सूट की फिटिंग बिगड़ जाती है। अगर दोस्तों आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी है तो हमारी इसी वीडियो के स्क्रीन पे वीडियो दिखाई दे रही होंगी, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं, या फिर दोस्तों हमारे चैनल पे जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। Thank you for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना।